Hello friends, this is Shifali and once again, welcome back to Yaradha. So, आप सभी लोगों के लिए दोर तीन अपडेट्स है, important अपडेट्स है. सबसे पहले अपडेट देने से पहले आप सभी को धेर सारी नवरातरी के शुपकामना है और आज जर नवरातरी का second day है. तो हिंदू पंचाग के हिसाब से अगर समझे तो हमारा जो हिंदू नवर्ष है वो अब जा करके शुरू होता है, यानि कि कल 22nd March को प्रती पदा के दिन, पहला 1st आप बोल सकते हैं जिसे हम लोग 1st January को हम लोग New Year celebrate करते हैं, उसी तरीके से हिंदू राष्ट्र में कह लीजे या हमारे सनातन धर्म में ये वर्ड यूज़ करना ज्यादा अक्शली प्रॉम्ट होगा, हमारे सनातन धर्म के अनुसार जो है वो 22nd March से यानि कि कल की देट से नया वर्ष नवर्ष शुरू हो गया है, तो आप सभी को नवर्ष की धीर सारे शुपकामना है और नवरात्री जो एग्जामिनेशन होने वाले हैं, 26th March को होने वाले हैं, तो होफुली आप सभी दोगे अपने अड्मिट कार डाउनोड कर लिया होगा, अगर नहीं किया है तो डाउनोड कर लीजे, और इनके जो एग्जामिनेशन होते हैं, वो जो आपके UGC NET के एग्जामिनेशन के comparatively, काफी easy होते हैं, काफी आसान होते हैं, तो अगर आपने practice session लगाए हुआ हैं, और आपने हमारी classes को भी train किया है, खुद से भी अगर आपने self-study किया हुआ है, तो doable question आएंगे, easy question आएंगे, तो उसके लिए आप लोग अच्छे से अपना preparation करिए, और रही बात UGC NET के आपके answer keys की, तो मैंने आपको पहले भी बताया था कि 22 मार्च से लिकर के 25 मार्च के बीच में आपके answer keys आ जाएंगी, तो आज है 23 मार्च, वीट कर लिजए, दो तिन दिर में आपके answer keys आ जाएंगी, आपके जो final result होंगे, वो इस महिने के last में आप सभी को देखने को मिले तो 25 मार्च तक आपके answer keys आ जाएंगे, फिर उसके बाद में जो आपका window open किया जाएंगे, तीन दिन का आपको वक्त मिलेगा, आप challenge कर पाएंगे question को, फिर उसके बाद आपका final जो answer की होगा, उसको revise किया जाएगा, और उसके बाद final result will declare किया जाएगा, इसी बीच में आपकी examination होने ही होने है, तो आप लोग mentally अपने आपको prepare करें, अपनी preparation को, अपना जो syllabus से उसको complete करें, और आपको मैं बता दू कि हम लोग नया batch paper 1 का शुरू कर रहे हैं, बिल्कुल free of cost, again, तो आप उन batches में enrollment ले सकतें, इन्रोल्मेंट लेने के लिए कुछ नहीं करना, आ ताकि आप लोग को क्लास का जो update है, और आपको ये चैनल सब्स्राइब कर लेना है, चैनल सब्स्राइब करके bell icon को प्रेस कर लेना है, ताकि जबी भी हम लोग live जाए, या कोई भी important में video डालो, कोई notification डालो, तो आप यहां पे, आप उस link पे क्लिक करके, आप जॉइन हो सक आते हैं, तो आप दिये गए नंबर पे call कर सकते हैं, और आप रइस्रेशन करा सकते हैं, आप दिये गए नंबर पे WhatsApp भी कर सकते हो, अगर आप hello लिकर के अपना नाम लिकर के WhatsApp कर देते हो, तो details आपको share कर दिया जाएगा, कोई query है, तो आप call कर कर की पूच सकते हैं, हर हाल आप में Telegram important है, क्योंकि वहीं पे आपको PDF मिलेंगे और बाकी की सारी details, सब्स्राइब कर दीजेगा, सब्स्राइब करने से भी आपको सारी information मिलती रहेंगी, इसके लावा जो हमारा Paper 1 है, वो पूरा unit wise, structure wise, topic wise, सारी classes में आपको कराने वाली हो, practice session में आपको कराने वाली हो और हमारी जो classes है वो 9 बज़े चलती है शाम को, और आज से यानि कि 23rd March से Paper 1 की classes वो शुरू हो जाएंगी, तो आपका स्वागत है उन classes पे, Paper 2 की classes जो commerce की है वो भी continue हो जाएगी, अभी दोते दिन से commerce की classes नहीं चल रही थी, साड़े साथ बजे Paper 2 commerce का timing है, तो आप उसको भी देख लीजेगा, Paper 1 में interested है तो आप इसे भी देख लीजे, फ्री classes है, आप लोगों को एक रुपै शुल्क नहीं देना है Paper 1 के लिए, सारी classes structured wise है, अगर आप डेमो के तोर पे class देखना चाहते हैं, तो आप चले जाएगा, प्लेलिस्ट में, महां पे UDC net golden batch करके playlist बनी पाएंगे, आप समझ पाएंगे, तो आप उचीश को आगे continue करने में आपके लिए easy रहेगा, बाकि all the very best है, जिनका भी examination set का है, और महाराष्ट्रा सेट का है, चाहराजिस्थान सेट का है, wish you all the very best, और हमने वोग अपनी classes को continue करेंगे ही, तो welcome है आप सभी लोगों का, यही छोड़ी से update और important update आप सभी को देनी थी, और wish you all the very best and get success एक बार, फिर से आप सभी को नवरातरी की धेर सारी बहुत सारी शुब कमना है, वीडियो पसंद आई और informative लगी, तो जाते जाते लाइक करके जाएगा, शेयर करेगा, सब्स्राइब भी कर लिजेगा, अगर आप प्रहस्ट